ओके स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे 12th math miscellaneous exercise 2B। Question first का first, choose the correct alternative, और ये सब करेंगे हम बाय ultra easy methods, ठीक है। तो dear student, please like my videos, subscribe my channel और मुझे सपोर्ट करो। Thank you very much, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे बाय ultra easy method. तो एडजॉइंट ए है, हम शॉर्टकट मेथड से निकाल सकते हैं, ठीक है। देखो क्या करना है, यहाँ पे ये दिया है, ये matrix ये दिया है, तो इससे एडजॉइंट ए हम जल्दी से निकाल सकते हैं। कैसे? ये जो नंबर है 4, उसको ऊपर लिखना है और नंबर 1 को नीचे, और यहाँ पे माइनस और यहाँ पे माइनस, क्लियर। तो ये है शॉर्टकट मेथड एडजॉइंट ए निकालने का, ये ट्रिक है। मतलब ये जो नंबर है 4 को ऊपर, 1 को नीचे, और यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस लिख के आना है, ठीक है। अब इसको और इसको कंपेयर करो, तो ए का वैल्यू कितना आ रहा है, ए का माइनस टू आ रहा है एंड बी का 1। ये कौन सा ऑप्शन में फिट हो रहा है, देखो ये बी का आ रहा है माइनस टू वन, तो ये आ रहा है माइनस टू बी वन, तो ऑप्शन ए को सेलेक्ट करना है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आया। तो अभी हम यही मेथड यूज करेंगे इनवर्स के लिए भी। तो अभी सेकंड प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो ओके। तो अभी सेकंड प्रॉब्लम करते हैं, इसका इनवर्स निकालना है, तो हम शॉर्टकट यूज करेंगे, ये फॉर्मूला यूज करेंगे, A inverse is 1 upon determinant A adjoint A. तो ये, अ, डिटर्मिनेंट ए निकालना पड़ेगा आपको, ओके। तो आएगा 0 इंटू 0 माइनस 1 इंटू 1, तो बनेगा माइनस वन, ठीक है। तो इसका वैल्यू आ रहा है माइनस वन, माइनस वन आ गया। अभी एडजॉइंट है, मैंने शॉर्टकट बताया था, वही यूज करना है, ठीक है। तो क्या शॉर्टकट है, 0 को ऊपर, ये जो रहता है इसको ऊपर, मतलब इंटरचेंज करना है, इसको ऊपर इसको नीचे, तो इधर भी 0 आएगा, इधर भी 0, इसको माइनस, इसको भी माइनस, ठीक है। तो ये हो गया, ये आप जल्दी से कर सकते हो। अभी इसके बाद ये माइनस को अंदर लेना है, ये बनेगा 0 के साथ कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ये रहेगा minus minus plus minus minus plus. पर ये देखो ये क्या है, ओरिजिनल matrix है, सेम चीज़ है जो था, मतलब ए इनवर्स जो है वो क्वेश्चन में आ रहा है, तो मतलब ये किधर आ रहा है देखो, ऑप्शन बी राइट है, तो बी राइट है, क्लियर। तो अभी हम थर्ड प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो ओके, तो अभी थर्ड करते हैं। तो इन्होंने एक matrix दिया ये एंड इन्होंने बोला कि ये एडजॉइंट है इक्वल टू के आई, फाइंड के करना है। तो ये फॉर्मूला है A adjoint A equal to, यहाँ पे डिटर्मिनेंट आता है तो उसको ही उन्होंने के करके लिख दिया। तो के मतलब क्या है, डिटर्मिनेंट है, तो ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो बस इसका डिटर्मिनेंट लेना है, तो क्या आएगा, वन इंटू वन, पूरा लिखता हूँ, one into one minus two into two, okay, यह आएगा one minus four minus three, तो ऑप्शन डी, ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। तो अभी हम फोर्थ प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो, ठीक है, तो फोर्थ प्रॉब्लम करते हैं। उन्होंने matrix ए दिया है, इसका एडजॉइंट फाइंड करना है। तो मैंने फर्स्ट प्रॉब्लम में जो बताया था वही करना है, ठीक है। तो बाद इसको इंटरचेंज करना है, शॉर्टकट मेथड है, तो इसको ऊपर लिखना है, इसको नीचे, और यहाँ पे माइनस माइनस लिख के आना, माइनस थ्री, माइनस थ्री, और यहाँ पे ऑलरेडी माइनस है, ऑलरेडी माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब ऐसा रहेगा माइनस ऑफ माइनस फोर, तो बट प्लस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस लेना है तो हट जाएगा, तो बचेगा ओनली फोर, ओके। तो इसको नीचे और इसको ऊपर, और यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस लिख के आना है, तो किधर मैच हो रहा है देखो, ठीक है। तो आंसर भी आएगा। I hope ये आपको समझ में आया। तो अभी हम फिफ्थ प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो, ओके। तो अभी फिफ्थ प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे एक matrix ए दिया and A adjoint A equal to K I बोला है, बट के का वैल्यू क्या रहता है, के का रहता है determinant A according to formula. तो बस हमको डिटर्मिनेंट ए निकालना है, ठीक है। तो determinant A is equal to यह आएगा, डायरेक्ट कर रहा हूँ, यह आएगा one and four minus three and two, तो कितना बनेगा four minus six, minus two आ रहा है तो माइनस टू यहाँ पे मैच हो रहा है, तो आंसर बी आएगा, ठीक है। तो ऐसा रफ में करो, ठीक है, या फिर अपने दिमाग में करो। अभी नेक्स्ट प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो, ओके। तो अभी हम सिक्स प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे ये matrix दिया है और वहाँ पे बोला है कि A inverse does not exist if lambda का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो ये A inverse exist if A determinant A not equal to zero and A inverse not exist if determinant A zero. तो उन्होंने बोला है डज नॉट एग्जिस्ट, तो डिटर्मिनेंट ए को जीरो करना है, तो इसका वैल्यू को पूरा जीरो करना है। तो डिटर्मिनेंट ए है हमारा lambda one minus one lambda and that is equal to zero. तो अब इसको कैलकुलेट करना है, ये बनेगा lambda into minus lambda minus lambda square, step लिखता हूँ तो, ठीक है। ये बनेगा लैम्डा एंड माइनस लैम्डा बीच में minus lambda into minus lambda बीच में माइनस, फिर माइनस वन, फिर वन, ये क्या बनेगा तो ये बनेगा, ये बनेगा minus lambda square minus minus plus one is equal to zero. So इसको उधर लेते हैं, minus lambda square is minus one, तो माइनस कट हो जाएगा, lambda square is one, lambda is equal to plus और माइनस अंडर रूट वन, तो प्लस और माइनस वन, ठीक है। तो बी तुम्हारा राइट आंसर है। तो अभी हम सेवेंथ प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो। ओके, तो सेवेंथ प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पे उन्होंने यहाँ पे माइनस नहीं दिया है, ठीक है, यहाँ पे माइनस आएगा, ठीक है, यहाँ पे माइनस आएगा। तो अभी इसका हम यूज़ करेंगे ultra easy method, ठीक है। तो फॉर्मूला है A inverse is one upon determinant A adjoint A, ठीक है। तो पहले डिटर्मिनेंट ए निकालते हैं। डिटर्मिनेंट ए आएगा cos alpha cos alpha into cos alpha, direct लिख रहा हूँ कॉस स्क्वायर अल्फा। अब इतना माइनस, बट यहाँ पे ऑलरेडी माइनस है, तो minus minus plus sine alpha into sine alpha, ये आएगा sine square alpha that is equal to one, क्योंकि फॉर्मूला है तो इसका वैल्यू वन आ रहा है, ठीक है। तो इसको वन लिखना है यहाँ पे। अभी एडजॉइंट है, मैंने शॉर्टकट बताया था, वही यूज़ करना है, ठीक है। तो इसको इंटरचेंज करना है, इसको ऊपर इसको नीचे, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, बट ऑलरेडी माइनस है, तो यहाँ पे साइन अल्फा, ये किधर मैच हो रहा है देखो, ठीक है। तो आंसर भी करेक्ट है, ठीक है। तो ऐसे सॉल्व करना है। अभी हम नेक्स्ट प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो। ओके, तो अभी एट प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे एफ ऑफ अल्फा एक matrix दिया है, एफ ऑफ अल्फा इनवर्स, मतलब इसको पूरा ए समझ सकते हैं, ठीक है। एंड इसको ए इनवर्स निकालना है, एंड फिर उसके बाद जहाँ पे इसका जो वैल्यू कौन सा इसमें फिट होगा चेक करना है, ठीक है। तो सबसे पहले ultra easy method यूज़ करके इसका इनवर्स निकालते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक पैटर्न है, या अगर ए बी सी डी, अगर यहाँ पे zero zero one zero zero one रहेगा तो इसका ए इनवर्स क्रॉस मल्टीप्लाई करना है A D minus B C. उसके बाद अंदर जैसे हम लिखते हैं एडजॉइंट का, इसको ऊपर और इसको नीचे, और यहाँ पे माइनस और यहाँ पे माइनस, बाकी का वैसे का वैसे लिखना है। बट यहाँ पे ये जो जगह है, ये जगह में A D minus B C लिखना है, ठीक है। बस यहाँ पे चेंज होगा, ये आएगा A D minus B C, okay. तो ये इसका इन्वर्स है। तो अगर हम इसको लेंगे तो इसका इन्वर्स क्या बनेगा देखो अभी।
ठीक है, तो सबसे पहले A D minus B C calculate करते हैं। यहाँ पे भी आ रहा है और यहाँ पे भी आ रहा है, दोनों जगह में सेम आ रहा है। तो A D minus B C, A D minus B C मतलब ये है हमारा ए एंड डी ये है, तो कॉस स्क्वायर अल्फा बीच में माइनस, ऑलरेडी इधर माइनस है तो प्लस हो जाएगा बी सी, यानी sine alpha into sine alpha, ये आएगा साइन स्क्वायर अल्फा वन आएगा। तो मतलब ये जगह में वन आ रहा है, इधर भी वन आ रहा है, ठीक है, तो बस वो लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वन आ रहा है, इसका हमारे क्वेश्चन के लिए यहाँ पे वन आ रहा है, यहाँ पे वन आ रहा है, तो बाकी का बस इंटरचेंज करना है, ठीक है। तो ये बनेगा A inverse is equal to, यहाँ पे फॉर्मूला क्या है, ये आएगा वन अपॉन इसका वन आ रहा है और यहाँ पे इसका वन आ रहा है, इसका वन आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे जीरो जीरो, यहाँ पे जीरो। अभी ये हमने इंटरचेंज किया, इसको ऊपर इसको नीचे, इसको ऊपर ये बनेगा कॉस अल्फा, इसको नीचे ये बनेगा कॉस अल्फा, बाद में यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस साइन अल्फा, ऑलरेडी इधर माइनस है, ऑलरेडी माइनस है तो इधर माइनस है तो माइनस माइनस प्लस, राइट। तो ये है, तो ये है हमारा F alpha inverse, okay, F alpha inverse मिला हमको, ओके। तो आप शॉर्टकट में डायरेक्ट कर सकते हो। अभी इसमें कौन सा वैल्यू फिट होगा देखो, अगर मैं ये अल्फा को अगर माइनस में लूँगा, माइनस में लूँगा तो मुझे यही आंसर मिलेगा, आप चेक कर सकते हो। अगर आपको याद था तो कॉस के अंदर नेगेटिव रहेगा तो हट जाएगा, अगर साइन के अंदर नेगेटिव रहेगा तो बाहर आएगा, ठीक है, फॉर्मूला के हिसाब से। तो यहाँ पे हम डाल के देखते हैं और चेक करते हैं, ठीक है। तो क्या आएगा देखो, तो अभी ये हमारा एफ अल्फा ये है, तो यहाँ पे अल्फा के बदले में माइनस अल्फा डालते हैं, माइनस अल्फा क्या बनेगा, ये मैंने इसको चेंज करना है, इसको नहीं करना है। तो यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस लिखते हैं कॉस माइनस अल्फा, और यहाँ पे माइनस साइन माइनस अल्फा जीरो, यहाँ पे साइन माइनस अल्फा और यहाँ पे कॉस माइनस अल्फा एंड यहाँ पे जीरो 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 वन, ठीक है। तो मैंने इसके अंदर माइनस अल्फा पुट किए, इसके अंदर, इसके अंदर नहीं पुट किए, यहाँ पे मैंने अल्फा के बदले में माइनस लिए तो सब में माइनस आएगा, बट अकॉर्डिंग टू द फार्मूला ये माइनस हट जाएगा, ठीक है, एंड ये माइनस बाहर आएगा, फॉर ये बाहर आएगा तो ये हट जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, उसके बाद ये माइनस बाहर आएगा, ये माइनस हट जाएगा, ये दोनों मैच हो रहा है, मतलब इसका वैल्यू इसमें आ रहा है, दोनों मैच हो रहा है। सो ये सब दिमाग में सोचना पड़ता है, ठीक है। तो ये आंसर आएगा, तो इसका आंसर ये है, ठीक है। ये थोड़ा डिफिकल्ट था मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अभी नाइन्थ प्रॉब्लम पे जाते हैं। देखो ओके, तो अभी नाइन्थ प्रॉब्लम करते हैं। ये जो matrix दिया है इसका इन्वर्स निकालना है, तो यहाँ पे दिमाग यूज कर सकते हो या फिर जल्दी से रफ में एक करो, ठीक है। Row transformation A into A inverse I होता है, तो अभी ये इसको पूरा आई में कन्वर्ट करना है, राइट। ये पूरा को ऐसे कन्वर्ट करना है, मतलब यह होता है आई, ठीक है, इसको ऐसे कन्वर्ट करना है, तो यह होता है रो ट्रांसफॉर्मेशन। तो बाद इसके लिए, अ, ये जो रो है इसको ऊपर शिफ्ट करना है, दूसरा कुछ नहीं करना है। तो बस रो टू, ये रो वन है, ये रो टू है, ये रो थ्री है, तो बस इसको इंटरचेंज करना है। तो रो वन इंटरचेंज रो टू क्या बनेगा, ये ऊपर जाएगा वन जीरो जीरो, और यहाँ पे ए इनवर्स, यहाँ पे पहले ये पूरा लाइन का इंटरचेंज करो, ठीक है, नहीं तो कंफ्यूजन आएगा आपको। ये पूरा इसको ऊपर लेना है, ये बनेगा जीरो वन जीरो, क्योंकि हमने रो वन और रो टू को इंटरचेंज कर रहा है। अभी ये नीचे आएगा, रो वन अभी नीचे आएगा, ये नीचे आएगा जीरो वन जीरो, और यहाँ पे वन जीरो जीरो, और यहाँ पे जो बाकी है वैसे का वैसे रहेगा, राइट। तो अभी हमारे इनवर्स क्या बन रहा है, ये पूरा आई हो गया, ये पूरा आई है, तो आई को हटा सकते हैं, राइट, इसको हटा भी सकते हैं क्योंकि आई है ना। तो अभी ये क्या है हमारा, सेम है, राइट, ये हमारा क्वेश्चन है, right, zero one zero one zero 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 one, so answer भी राइट है। आई होप ये आपको समझ में आया। तो अभी हम टेंथ प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके, तो अभी टेंथ प्रॉब्लम करते हैं, इनवर्स ऑफ सिमेट्रिक matrix. इसमें से चार ऑप्शन से कौन सा राइट है बोला है, तो सिमेट्रिक आएगा, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। तो डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो, बट अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो एक कोई भी एक सिमेट्रिक matrix को एज्यूम करो, ठीक है। अगर ए को ए ट्रांसपोज आया तो सिमेट्रिक, तो टू थ्री थ्री फोर लिया मैंने। अभी देखो ये जो कॉलम है इसको रो में फिट कर सकता हूँ, एंड ये जो सेकंड कॉलम है यहाँ पे ये दोनों सेम है, दोनों सेम है, मतलब ये सिमेट्रिक है। अब इसका इन्वर्स मतलब ए और ए सिमेट्रिक है, तो अब इसका इन्वर्स लेंगे तो क्या हो जाएगा, तो अभी ए इन्वर्स लेते हैं, वन अपॉन ए एंड ए निकालना पड़ेगा आपको, ये आएगा फोर इंटू टू एट, ये आएगा नाइन आएगा, ये आएगा माइनस फोर, ठीक है। तो ये आ गया माइनस फोर, माइनस वन। अब इसके बाद यहाँ पे एडजॉइंट ए आएगा, तो ए इनवर्स का फॉर्मूला होता है one upon A and adjoint A. तो इसका शॉर्टकट है, फोर को ऊपर लिखना है, टू को नीचे, यहाँ पे माइनस थ्री, यहाँ पे माइनस थ्री, ठीक है। तो अभी वो माइनस को अंदर लेते हैं, तो क्या बनेगा, ए इनवर्स बनेगा minus four three three minus two, ठीक है। अब इसका ट्रांसपोज निकाल के देखते हैं, ए इनवर्स का ट्रांसपोज क्या आएगा, कॉलम इधर आएगा माइनस फोर थ्री, ये कॉलम इधर आएगा थ्री माइनस टू, दोनों सेम है, दोनों सेम है, मतलब ये सिमेट्रिक ही आएगा, inverse of symmetric matrix. It is for your understanding मैंने बताया है, तो आप डायरेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अभी हम मतलब अगर कोई भी, अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा है तो उसको एज्यूम करो, लेट ए करके एक सिमेट्रिक matrix एज्यूम करके आप सॉल्व कर सकते हैं। It is for understanding, okay, आप डायरेक्ट कर सकते हो। तो अभी हम नेक्स्ट प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो ओके। तो अब इलेवेंथ प्रॉब्लम करते हैं। तो इन्होंने ए इंटू एडजॉइंट ए का एक matrix दिया है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है, तो ये फॉर्मूला यूज करना है, A into adjoint A determinant A into I. तो यहाँ से हमको टेन को बाहर लेना है, ठीक है, यहाँ से टेन को बाहर लेंगे तो क्या बचेगा इधर, तो अंदर रहेगा वन और यहाँ पर रहेगा वन, तो बाकी का ऐसे का ऐसे रहेगा। बट ये क्या है, ये आइडेंटिटी matrix है, तो इसका वैल्यू क्या आ रहा है, टेन आ रहा है, बस ये आप अपने दिमाग में भी कर सकते हो, ठीक है। तो आंसर भी आएगा। तो अभी लास्ट प्रॉब्लम करते हैं, देखो ओके। तो अभी ट्वेल्थ प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे ये जो ट्रांसपोज दिया है तो ट्रांसपोज नहीं है एक्चुअली, तो इन्वर्स है, ठीक है, ओके। तो इन्वर्स है, तो वहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो ए इन्वर्स का ये दिया है तो ए का निकालना है। तो बस हम शॉर्टकट मेथड यूज़ करेंगे, ये जो है इसको इंटरचेंज करना है, जैसा एडजॉइंट ए का निकाला था वैसे करना है, टू को ऊपर वन को नीचे, यहाँ पे minus, minus of minus one, minus of minus four, क्या बनेगा, ये बनेगा टू फोर वन वन, किधर मैच हो रहा है, ठीक है, तो आंसर डी आएगा। आई होप आपको ये सब समझ में आया। तो ultra easy method यूज करो for choose the correct alternative के लिए, ठीक है, अदरवाइज आपका टाइम बर्बाद होगा, टाइम वेस्ट होगा, ठीक है, जल्दी जल्दी करना रहता है एग्जाम पे, ठीक है, तो ultra easy method फॉलो करो। तो अभी हम सेकंड प्रॉब्लम पे जाते हैं।